Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आई हूँ जिससे आप citric acid cycle को मिनटों में याद कर सकते हैं। सो, इस ट्रिक को याद करने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा सेंटेंस तैयार कर रखा है जो आपको याद रखना है। तो वो सेंटेंस क्या है? प्रिया, सीता एंड ईशान कल संडे को सारे फ्रेंड्स मिलकर ऑफिस टूर पर जा रहे हैं। तो आपको ये सेंटेंस याद रखना है। इसकी हेल्प से आप इसमें जो सबस्ट्रेट्स इन्वॉल्व होते हैं वो सारे इजीली याद रख सकते हैं और इसके साथ साथ इसमें जो एंजाइम्स इन्वॉल्व होते हैं उनको भी आप याद रख सकते हैं। सो चलिए अब स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से हम इनको याद रख सकते हैं। प्रिया, प्रिया में जो पी है, पी से बनता है पायरुवेट और ए जो है इससे बनेगा हमारे पास एसिटाइल कोएंजाइम ए। आपको पता है जो ये citric acid cycle है ये कहाँ से स्टार्ट होती है? जहां पे ग्लाइकोलिसिस एंड होती है। तो ग्लाइकोलिसिस में आपको पता है कि पायरुवेट एंड प्रोडक्ट बनता है, उसके बाद वो कन्वर्ट होता है एसिटाइल कोएंजाइम ए में। और इसके बाद है सीता। सीता यहाँ पे मैंने सी से लिख रखा है, वैसे एस होता है लेकिन यहाँ पे सीता आपको सी से याद रखना है। सीता मतलब सिट्रेट और एंड का ए से मतलब है एकोनिटेज। नेक्स्ट है ईशान। ईशान में वाई से मतलब है आइसोसिट्रेट और कल, कल से है अल्फा कीटो ग्लूटारेट, कीटो ग्लूटारेट। नेक्स्ट है संडे। संडे से आपको याद रखना है सक्सीनाइल कोएंजाइम ए। संडे को सारे, सारे से आपको याद रखना है सक्सीनेट। फ्रेंड्स, फ्रेंड्स मतलब फ्यूमरेट। और मिलकर, मिलकर से आपको याद रखना है मैलेट। और मैलेट के बाद यहाँ पे बनता है ऑक्सैलो एसिटेट। तो ऑफिस टूर से आपको याद रखना है ऑक्सैलो एसिटेट। तो इस तरह से आपको ये सेंटेंस याद रखना है, प्रिया, सीता एंड ईशान कल संडे को सारे फ्रेंड्स मिलकर ऑफिस टूर पर जा रहे हैं। अब इसमें जो एंजाइम्स इन्वॉल्व होते हैं उनको याद करना बहुत ही आसान है, क्योंकि जो इसमें सबस्ट्रेट्स इन्वॉल्व होते हैं उनके नाम के ऊपर ही इसमें जो एंजाइम्स हैं उनके नाम है। जैसे कि यहाँ पे पायरुवेट से बनता है एसिटाइल कोएंजाइम ए, तो पायरुवेट के नाम पे यहाँ पे जो एंजाइम का नाम है वो है पायरुवेट डिहाइड्रोजेनेज। ठीक है, तो पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम ए बना। एसिटाइल कोएंजाइम ए और ऑक्सैलो एसिटेट आपस में इसकी कंडेंसेशन होती है और इनसे बनता है सिट्रेट। ठीक है, तो सिट्रेट बनता है तो इसमें एंजाइम इन्वॉल्व होता है सिट्रेट सिंथेज। ठीक है, और सिट्रेट से हमारे पास बनता है सिस एकोनिटेज, तो इसमें एंजाइम इन्वॉल्व होता है एकोनिटेज। अब एकोनिटेज से आइसोसिट्रेट बनता है, तो इसमें आपको याद रखना है कि एकोनिटेज से पहले का स्टेप है उसमें भी एकोनिटेज यूज होगा और उसके बाद का स्टेप है उसमें भी एकोनिटेज एंजाइम ही यूज होता है। अब यहाँ पे जो आइसोसिट्रेट है, आइसोसिट्रेट से बनेगा अल्फा कीटोग्लूटारेट, तो इसमें एंजाइम इन्वॉल्व होगा आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजिनेज। इसी तरह से अल्फा कीटोग्लूटारेट से बनता है सक्सीनाइल कोएंजाइम ए। ठीक है, तो इसमें एंजाइम इन्वॉल्व होगा अल्फा कीटोग्लूटारेट डिहाइड्रोजिनेज। अब सक्सीनाइल कोएंजाइम से बनेगा सक्सीनेट, तो सक्सीनाइल कोएंजाइम के नाम से आपको याद रखना है succinyl coenzyme A synthase.
अब सक्सीनेट से यहाँ पे बनता है फ्यूमरेट, तो सक्सीनेट के नाम से आपको याद रखना है सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज। अब फ्यूमरेट से यहाँ पे बनता है मैलेट, तो यहाँ पे आपको याद रखना है फ्यूमरेट के नाम से फ्यूमरेज। और इसी तरह यहाँ पे मैलेट से बनता है ऑक्सैलो एसीटेट, सो इसके नाम पे आपको याद रखना है मैलेट डीहाइड्रोजिनेज। ठीक है, अब ऑक्सैलो एसीटेट दोबारा से एसिटाइल को एंजाइम के साथ कंडेंस होकर क्या बनाएगा, सिट्रेट। तो, तो इसमें एंजाइम यूज होगा सिट्रेट सिंथेस। तो इस तरह से इस शॉर्ट ट्रिक से आप सिट्रिक एसिड साइकिल को आसानी से याद रख सकते हैं। इसमें जो सबस्ट्रेट्स इन्वॉल्व होते हैं और इसके साथ साथ जो इसमें एंजाइम्स यूज होते हैं उनको भी आप याद रख सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। Thank you for watching.